दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, सशस्त्र सीमा बल ने निकाले 115 हेड कांस्टेबल की भर्ती। जी हां, सशस्त्र सीमा बल में सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वाले और एसएसबी भर्ती का इंतजार कर रहे उम्मीदवार के लिए काम की खबर है।
भर्ती।
केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन सशस्त्र सीमा बल ने ग्रुप सी में हेड कांस्टेबल पद की कुल 115 रिक्तियों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया है।
है।
एसएसबी हेड कांस्टेबल भर्ती 2021 अधिसूचना के अनुसार आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार एसएसबी के भर्ती portal S S B R E C T T dot government dot in पर उपलब्ध कराए गए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। एसएसबी द्वारा हेड कांस्टेबल पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन की आखिरी तारीख विज्ञापन प्रकाशन की तिथि से 30 दिनों के भीतर यानी कि 8 अगस्त 2021 निर्धारित की गई है।
आप है।
जानकारी के लिए बता दें कि जनरल कैटेगरी वाले अभ्यर्थियों के लिए सौ रुपये का शुल्क रखा गया, वहीं एससी, एसटी और महिलाओं के लिए कोई शुल्क नहीं रखा गया। इसके अलावा शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदन के इच्छुक उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए।
यह है।
साथ ही अंग्रेजी में न्यूनतम 35 शब्द प्रति मिनट या हिंदी में न्यूनतम 30 शब्द प्रति मिनट कंप्यूटर पर टाइपिंग की गति होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त उम्मीदवारों की आयु आवेदन की आखिरी तारीख को 18 वर्ष से कम और 25 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए।
ये।
बड़ी खबर, गोपालगंज में हवाई अड्डे को मिली मंजूरी, बिहार के इन जिलों के यात्री फ्लाइट से भर सकेंगे उड़ान। जी हाँ, गोपालगंज के लोग भी अब फ्लाइट से उड़ान भर सकेंगे। हथुआ में स्थित सबैया हवाई अड्डे के चालू होने की उम्मीद बढ़ गई है। केंद्रीय नागर विमानन मंत्रालय ने सबैया हवाई अड्डे को रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम उड़े देश का आम नागरिक में शामिल कर दिया है। इस योजना के तहत सबैया हवाई अड्डा को स्वीकृति मिलने से इस हवाई अड्डा से हवाई यातायात शुरू होने की उम्मीद बढ़ गई है। सबैया हवाई अड्डा चालू होने पर गोपालगंज के साथ ही आसपास के पांच जिलों को लोगों को लाभ होगा। पांच जिले के लोगों को हवाई यातायात की सुविधा मिलने लगेगी। आपको बता दें कि सबैया हवाई अड्डे के चालू हो जाने से गोपालगंज के साथ ही पड़ोस के सिवान, छपरा, पूर्वी चंपारण व पश्चिमी चंपारण जिले के लोगों को लाभ मिलेगा। अगली बड़ी खबर, शिक्षण संस्थानों के लिए हाईकोर्ट का आदेश, महिलाओं एससी एसटी छात्रों की एडमिशन और ट्यूशन फीस होगी वापस। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण निर्णय में सामान्य महिलाओं सहित एससी एसटी उम्मीदवारों को बड़ी राहत दी है। पटना हाईकोर्ट ने शिक्षण संस्थानों में एडमिशन, ट्यूशन व अन्य तरीकों से ली गई फीस को एक सप्ताह के भीतर लौटाने का निर्देश चीफ सेक्रेटरी को दिया गया है। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने रंजित पंडित की जनहित याचिका पर सुनवाई की है। आपको बता दें कि इस याचिका में कहा गया है कि महिलाओं और एससी एसटी उम्मीदवारों से पोस्ट ग्रेजुएट तक एडमिशन, ट्यूशन व अन्य फीस नहीं लिए जाने का निर्णय लिया गया था। यह निर्णय राज्य सरकार ने साल 2015 में 24 जुलाई को लिया था, लेकिन राज्य सरकार के निर्णय का उल्लंघन करते हुए विश्वविद्यालय व कॉलेजों ने इन श्रेणी के उम्मीदवारों से फीस लिया है, जिस पर पटना हाईकोर्ट ने इन श्रेणी के उम्मीदवारों को फीस एक सप्ताह में लौटाने का निर्देश राज्य सरकार को दिया है। अगली बड़ी खबर, सेनारी नरसंहार पर सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर की बिहार सरकार की अपील याचिका, आरोपियों को जारी किया गया नोटिस। जी हां, बिहार के बहुत चर्चित सेनारी नरसंहार मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार की अपील याचिका मंजूर कर ली है। पटना हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस अपील को मंजूर करते हुए अब आरोपियों को नोटिस जारी किया है। आरोपियों को जवाब आने के बाद बिहार सरकार की अपील पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई शुरू करेगा। आपको बता दें कि साल 1999 में बिहार में सेनारी नरसंहार हुआ था। इस दौरान कई लोगों की हत्या कर दी गई थी। पटना हाईकोर्ट में लंबी सुनवाई के बाद पिछले दिनों निचली अदालत की तरफ से दोषी ठहराए गए 15 आरोपियों को सबूत के अभाव में बरी कर दिया गया था। हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी। बड़ी खबर, जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम साढ़े पाँच घंटे से अधिक समय तक चला। सीएम नीतीश ने सुनी 146 लोगों की समस्या। जी हाँ, फिर से सोमवार से जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम की शुरुआत हुई। सीएम नीतीश के जनता दरबार लगातार साढ़े पाँच घंटे से अधिक समय तक चला। इस दौरान 146 आवेदकों के मामले की सुनवाई करते हुए मुख्यमंत्री ने जनता दरबार में उपस्थित अधिकारियों को आवश्यक कार्रवाई का निर्देश दिए। चार देश रत्न मार्ग स्थित मुख्यमंत्री सचिवालय परिसर में जनता दरबार का आयोजन हुआ, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य के विभिन्न जिलों से आए 146 लोगों की समस्याएं सुनी। बड़ी खबर, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का युवाओं को नहीं मिल रहा है लाभ। जनता दरबार में आए मामलों से नीतीश भी हुए परेशान। जहां नीतीश सरकार ने सात निश्चय योजना के तहत बिहार में युवाओं के लिए स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत की थी। युवाओं को पढ़ाई के लिए सरकार की तरफ से स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के जरिए राशि मुहैया कराई जाती थी, लेकिन सरकार ने इससे योजना में कई तरह की गड़बड़ी सामने आने के बाद बड़े बदलाव किए। सरकार की तरफ से नियमों में किए गए बदलाव और नए ग्रेडिंग वाले शिक्षण संस्थानों में पढ़ाई करने वाले युवाओं को ही स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिए जाने का फैसला किया गया। अब सरकार के इस फैसले के बाद छात्रों की परेशानी बढ़ी हुई है। मुख्यमंत्री के जनता दरबार कार्यक्रम में कल स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से जुड़ी कई शिकायतें पहुंची। फरियादियों ने मुख्यमंत्री से मांग की कि साल 2018-19 में एडमिशन लेने के बाद उन्हें स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत पहले किस्त भी मिल चुकी थी, लेकिन सरकार की तरफ से किए गए बदलाव के बाद अब राशि नहीं मिल पा रही है। कई युवाओं की पढ़ाई योजना की राशि से नहीं मिलने के कारण बाधित है। मुख्यमंत्री ने इन मामले को गंभीरता से सुना। इसके साथ ही स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के अलावे प्रोत्साहन राशि योजनाओं का मामला भी मुख्यमंत्री के जनता दरबार में पहुंचा, जिसको लेकर मुख्यमंत्री ने तत्काल संबंधित विभागों के अधिकारियों को इस मामले का निपटारा करने को कहा। अगली बड़ी खबर, आंगनबाड़ी सेविकाओं को ढाई साल से नहीं हुआ भुगतान, जनता दरबार में नीतीश बोले पूरे राज्य में होगी जांच। जी हां, बिहार में आंगनबाड़ी सेविकाओं के काम के बावजूद मानदेय का भुगतान नहीं होने का मामला कल मुख्यमंत्री के जनता दरबार में पहुंचा। सीएम के जनता दरबार में पहुंचे एक शख्स ने कहा कि ढाई साल से उनकी पत्नी आंगनबाड़ी सेविकाओं के तौर पर काम कर रही है, लेकिन अब तक मानदेय का भुगतान नहीं किया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसे गंभीरता से लिया और तत्काल समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों को पूरे राज्य में ऐसे मामलों की जांच करने का निर्देश दिया। बड़ी खबर, जनसंख्या नियंत्रण कानून पर सीएम नीतीश का बड़ा बयान, जिसको जो करना है करे, हमने फैसला ले लिया है। जी हां, बिहार के पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर नई नीति लागू कर दी गई है। योगी सरकार की ओर से लागू की गई नीति की वजह से राज्य सहित देश भर का सियासी पारा चढ़ गया है। सभी योगी सरकार इस फैसले पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। इसी क्रम में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू करने पर प्रतिक्रिया दी है। सीएम नीतीश ने कहा कि एक बात हम साफ कर दे रहे हैं, जिस राज्य को जो करना है करे, लेकिन हमारा मानना है कि जनसंख्या को केवल कानून बनाकर नियंत्रित नहीं किया जा सकता है, यह संभव नहीं है। सीएम नीतीश ने कहा कि चीन को ही देख लीजिए, बच्चों की संख्या एक से दो किया, अब दो के बाद क्या हो रहा है, आप किसी भी देश का हाल देख लीजिए। यह सबसे बड़ी चीज़ है कि महिलाएं पढ़ी लिखी रहेगी तो इतनी जागृति आती है कि प्रजनन दर अपने आप कम होती है। सर्वे से भी इस तरह की बातों की पुष्टि हुई है, इसीलिए हमें शिक्षा और जागरूकता पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। बड़ी खबर, शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की बड़ी घोषणा, 12 सितंबर को होगी नीट यूजी की परीक्षा। जी हां, नए केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने बड़ी घोषणा की है। प्रधान ने सोमवार को ऐलान किया है कि चिकित्सा पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए होने वाले नीट यूजी 2021 की परीक्षा 12 सितंबर 2021 को आयोजित की जाएगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी कि नीट 2021 देश भर में 12 सितंबर 2021 को कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें कि आवेदन प्रक्रिया मंगलवार यानी 13 जुलाई 2021 को शाम 5 बजे से शुरू होगी। उम्मीदवार आवेदन विवरण के लिए राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी की website NEET dot N T A dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं।
बड़ी खबर, उत्तर बिहार में चार लोगों के साथ मां समेत पंद्रह लोगों को डूबने से हुई मौत, मोतिहारी में छह की गई जान। जी हां, उत्तर बिहार के समस्तीपुर, मोतिहारी, मधुबनी और बेतिया में सोमवार को डूबने से पंद्रह लोगों की मौत हो गई। सबसे दर्दनाक हादसा समस्तीपुर के विधान में हुआ, जहां एक महिला और उसके चार बच्चों की पानी भरे गड्ढे में डूबने से मौत हो गई। वहीं मोतिहारी के राजपुर और चिरैया में डूबने से दो किशोर सहित छह लोगों की मौत हो गई। इधर दरभंगा में दो और मधुबनी व बेतिया में एक एक की डूबने से मौत हो गई। अगली बड़ी खबर, 15 जुलाई से बिहार के इन 75 अंचलों में मिल सकेगा जमीन का ऑनलाइन दस्तावेज, विभाग की तैयारियां जोरों पर। जी हां, 15 जुलाई से बिहार के इन 75 अंचलों में मिल सकेगा जमीन का ऑनलाइन दस्तावेज। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने अंचलों के मॉडर्न रिकॉर्ड रूम से जमीन के दस्तावेज ऑनलाइन मंगाने की व्यवस्था को जल्दी शुरू करने के आदेश दिए हैं। अभी 15 जुलाई से 75 अंचलों में यह मॉडर्न रिकॉर्ड रूम शुरू हो जाएगा। आपको बता दें कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग 15 जुलाई से सीतामढ़ी, नवादा, गोपालगंज, खगड़िया, बक्सर, सारण, समस्तीपुर, कैमूर, सुपौल, मुंगेर, बांका, औरंगाबाद, सहरसा, गया और कटिहार जिलों में डाटा सेंटर सह रिकॉर्ड रूम शुरू करने जा रहा है। बड़ी खबर, चाचा पशुपति कुमार पारस के खिलाफ अब दिल्ली हाईकोर्ट के डबल बेंच में जाएंगे चिराग पासवान। जी हां, चाचा व केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस को नहीं छोड़ने वाले हैं लोजपा सांसद चिराग पासवान। लोकसभा में नेता पद को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट से मिले झटके के बाद चिराग अब फूंक फूंक कर कदम बढ़ाएंगे। अब वे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला की ओर से दिए गए आदेश के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट की डबल बेंच में अपील करेंगे। उन्होंने इसे लेकर लॉ एक्सपर्ट के साथ मंथन भी किया है। आपको बता दें कि पिछले सप्ताह दिल्ली हाईकोर्ट ने लोकसभा में नेता पद को लेकर चिराग पासवान की याचिका खारिज कर दी थी। अगली बड़ी खबर, यूपी में दबोचे गए अलकायदा के आतंकी तो बिहार में जारी हुआ अलर्ट, बढ़ाई गई चौकसी। जहां उत्तर प्रदेश के लखनऊ में अलकायदा के दो आतंकियों की गिरफ्तारी के बाद बिहार पुलिस प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है। आतंकियों ने गिरफ्तारी के बाद चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। पूछताछ में यह बात सामने आई कि दोनों आतंकी लखनऊ के अलावा राज्य के कई हिस्सों में सीरियल ब्लास्ट करने की तैयारी में थे। सारी तैयारियां स्वतंत्र दिवस को लेकर की गई थी, जिसके बाद अब बिहार पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला व रेलवे स्टेशन पर अलर्ट जारी कर दिया है। बिहार पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को अलर्ट करने के साथ ही सभी संवेदनशील और राज्य सीमा क्षेत्र के अधिकारियों को भी सतर्क रहने को कहा है। इसके अलावा ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों की जांच करने का सख्त निर्देश जारी किया है। आतंकियों के नापाक मशक्कत के खुलासे के बाद सभी स्टेशनों पर जांच के आदेश भी दिए गए हैं।
और अंत की बड़ी खबर, फिर आगे बढ़ी तारीख, मीठापुर बस स्टैंड अब 20 के बाद शिफ्ट होगा बरैया। जी हाँ, मीठापुर बस स्टैंड अब 20 जुलाई के बाद आईएसबीटी बरैया में शिफ्ट होगा। इससे पूर्व इसका शिफ्ट होना मुश्किल है। इसका कारण आईएसबीटी में कई तैयारियों का बचा होना बताया जा रहा है। जब तक जरूरी तैयारियां पूरी नहीं होगी तब तक मीठापुर से बस स्टैंड को पूरी तरह से शिफ्ट नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पूर्व 15 जुलाई तक इसे शिफ्ट करने की तैयारी चल रही थी। आज के लिए आपका सवाल बताया कि बिहार में जनता दरबार शुरू होने से बिहार के लोगों को फायदा मिला है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।